अलीगड के टपल थाना शेतर के गाउन नूरपुर में समुदाई विशेश की लोगों द्वारा बरात चढ़त रोकने से नाराज करीब सवा सो हिंदू परिवारों ने रविवार की सुबह अपने दर्वाजों पर मकान विकाऊ है लिखकर संसनी फैला दी सोशल मीडिया पर ये फोटो वायल होते ही पुलिस भी सतर खुई रईवार की देर शाम गाउं के एक वेक्ति की तहरीर पर समुदाई विशेश के 11 लोगों पर रिपोर्ट दर्ज हो गई है अब आपको बताते हैं कि मामला क्या है मामला 26 मई की दोपहर गाउं के निवासी अनसोचित जातिके ओम प्रकाश की दो बेटियों की बरात को चढ़ने से रोकने का बताया गया है ओम प्रकाश के अनुसार बरात चढ़त के साथ उनके दरवाजे पर आ रही थी मोक के मार्ग पर मस्जिद के पास समदाय विशेश के कुछ लोग एकत्र होकर बरात चढ़त का विरोध करने लगे इस भीड ने बरातियों और गाउं के हिंदूओं पर लाठी डंडे वर रोड से हमला कर दिया इसमें डीजे वाली गाड़ी के शीशे तूट गए गाड़ी के चालक समेट दो लोग घायल हो गए उन्होंने थाने में जानकारी देने के साथ ही अगली सुबह आरोपियों के खिलाफ तहरीर दी लेकिन थाना पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की सुरक्षा देने के नाम पर गाउं में दो पुलिस कर्मी बिठा दिये गए गाउं वालों ने आरोप लगाया कि समुदाय विशेश की भीड ने सुनियों जित तरीके से बारात पर हमला किया था पुलिस की कारवाई नहीं से नाराज पेडित परिवार और उनके समर्थन में लोगों ने अपने दर्वाजों के बाहर मकान भिकाऊ है लिखने के साथ ही रविवार की सुबह पुलिस और प्रशाशन के खिलाफ नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया वीडियो डिस्क अमरुजाला.com अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें